Hi guys welcome back to my channel so सुबह से कुछ शूट नहीं किया आज क्योंकि बहुत जल्दबाजी में थी मैं। सो, इस वजह से मैंने सोचा पहले काम ख़त्म कर लेती हूँ काम अपना जो करना है वो करके आ जाती हूँ उसके बाद शूट करूँगी। सो, या सो मेरा काम था एक्चुअली मेरा जो मिक्सर ग्राइंडर था उसका छोटा सा जो जार होता है ना वो नया ख़रीदने के बाद से ही ख़राब था। सो, मुझे उसको चेंज कराना था या ठीक कराना था दोनों में से एक काम कराना था जैसे भी क्योंकि स्मॉल अमाउंट में अगर कुछ you know पीसना होना तो बहुत प्रॉब्लम हो रहा था मुझे। पीसना बोलते हैं या क्या बोलते हैं पता नहीं मैं अपना लैंग्वेज यूज़ कर लेती हूँ। सो या मैं वो करा के आ गई। सो, अभी मैं घर नहीं गई मैं आकर एक्चुअली मेरे घर के बगल में एक टूरिस्ट स्पॉट है। उसको यहाँ पे गोल्फलिंग गोल्फलिंग बोलते हैं। आई मीन गोल्फलिंग एक जगह है जो टूरिस्ट स्पॉट है और प्लस गोल्फर्स के लिए जो गोल्फ खेलते हैं वो लोग आके खेलते हैं यहाँ पे गोल्फ। सो या कहते हैं ना पास जो जो सामने जो पास होता है ना उस चीज़ की कदर नहीं होती। सो, मैंने आपको कहाँ चर्च लेक वगैरह दिखा दिया बट जो पास में है जो you know सामने है घर के बिल्कुल पाँच कदम की दूरी में है वो वो जगह अभी तक मैंने आपको दिखाई नहीं। वैसे आज भी मैं नहीं दिखाऊँगी मैं बस आज बैठने आ गई। मैंने सोचा थोड़ा मी टाइम बिता लूँ यहाँ पे क्योंकि घर में जाके फिर वही ठंड ठंड में जाके बैठना पड़ेगा क्योंकि हमारे घर में बिल्कुल धूप नहीं आती है बहुत ठंड होती है। सो इस वजह से मैंने सोचा थोड़ी देर यहाँ पे धूप में अकेले बैठ जाती हूँ और थोड़ा आपको भी एनवायरनमेंट थोड़ा डिफरेंट एनवायरनमेंट मिल जाएगा डिफरेंट लोकेशन मिल जाएगा बैकग्राउंड मिल जाएगा मेरे पीछे वरना वही एक वॉल पर्पल कलर का वॉल आ, आ जाता है पीछे में। सो या तो मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ से जितना मैं दिखा सकती हूँ बाकी इससे आगे मैं आज नहीं जाऊँगी। सो ये आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे बैठने नहीं दे रहे मैं थोड़ी देर बैठी थी आकर भगा दिया। सो देखते हैं आगे बहुत सारे फील्ड्स हैं यहाँ पे एक्चुअली ये फ़र्स्ट फ़ील्ड है और दूसरा फ़ील्ड और आगे जाके है सो बहुत सारे फील्ड्स हैं यहाँ पे। बट उस तरफ़ ना भीड़ होगी इस वजह से मुझे अभी जाने का दिल नहीं था वहाँ पे। वहाँ पे जाऊँगी तो फिर मैं व्लॉगिंग <laughs> मैं ना जितना अकेले में पत्र पत्र कर लेती हूँ ना लोगों के सामने मैं ज़्यादा कॉन्शियस हो जाती हूँ मैं बोल नहीं पाती उसके बाद मैं फंबल वगैरह कर लेती हूँ। तो इस वजह से मैं सोच रही थी अकेले बैठ के यहाँ पे व्लॉगिंग करूँगी बट then कोई नहीं देता व्लॉग करने के लिए। सब दुश्मन पड़े हुए हैं यहाँ पे कोई भी व्लॉग करने नहीं देता है। और धूप कितनी अच्छी आई हुई है ना इतना मज़ा आ रहा था बैठने में बट
सो गोल्फिंग से मैं आ गई थी आकर फिर बैठने तो दिया नहीं मैंने जैसे आपको कहा तो उसके आगे वाले फ़ील्ड में मैं गई नहीं क्योंकि अकेले अकेले अच्छा भी नहीं लग रहा था और आ, मुझे पता है वहाँ पे लोग बहुत ज़्यादा होते हैं तो अकेले अकेले फिर मैं थोड़ा कॉन्शियस हो जाती हूँ तो मैं बोल भी नहीं पाऊँगी तो कुछ फ़ायदा भी नहीं था जाके। देखती हूँ किसी और दिन अगर हुआ कल या फिर परसों तो मैं जाऊँगी उसके बाद वहाँ का शूट करूँगी बट then आज मैं नहीं गई और मैं वापस आ गई। आने के बाद मैं थोड़ी देर घर में बैठी थी उसके बाद फिर वहाँ कॉफ़ी पीने चले गए, भाई और भाई आया था तो उसके साथ कॉफ़ी पीने चली गई वहाँ पे। कॉफ़ी कॉफ़ी वगैरह पी कर वहाँ पे थोड़ी देर बैठ के हम लोग ऐसे ही गपशप मार के उसके बाद अभी मैं रिटर्न घर आई हूँ और अभी बज रहे हैं शायद साढ़े छः, शायद नहीं, साढ़े छः बज रहे हैं। सो या आज ऐसा मैंने कुछ शूट नहीं किया कि मतलब you know कुछ काम दिखाया हो या कुछ ऐसा कुछ नहीं किया। आज का बस ये मोटिव था कि मैं बताऊँ कि मैंने व्लॉग क्यों शुरू किया था और मेरा favourite vlogger कौन है। सो, उसी चीज़ के बारे में मैंने सोचा जस्ट बात कर लेते हैं आज। तो आपका favourite vlogger कौन है वो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। आ, कोई भी फ़ीमेल मेल कोई भी। मैं पर्सनली ज़्यादातर फ़ीमेल व्लॉगर्स के व्लॉग्स देखती थी जैसे आ, ये सौरभ जोशी उसके बाद the flying beast ये सब का व्लॉग्स मैंने आ, देखा नहीं था। बट हाँ अभी जाकर जब मैं खुद व्लॉगिंग करना स्टार्ट कर दिया मैंने तब जाके इनका व्लॉग्स मैं देखती हूँ ताकि कुछ सीख सकूँ बट पहले मैं नहीं देखती थी। और पहले एक्चुअली में मैं बोलूँ तो मैं व्लॉग्स तो बहुत पहले से एक एक vlogger का देख रही थी, वो थी इंडियन vlogger शोमाली। उसका व्लॉग्स मैं काफ़ी पहले से जब वो लोग उसने जब जस्ट स्टार्ट किया था, शायद हाँ तब से मैं देख रही हूँ उसका व्लॉग्स। तो मुझे बहुत अच्छा लगता था वो जैसे डेली लाइफ दिखाती थी ये वो ना, बट मैं सोचती थी कि लोग देखेंगे मतलब आ, वो टाइम में मेरे एक बार दिमाग में आया था और मैं बचपन से ऐसी हूँ ना, मुझे एक्टिंग करना, डांस करना मुझे बहुत पसंद है। But due to you know कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से वो करियर I guess मैं परस्यू नहीं कर पाई। अगर होता तो शायद कर लेती as a dancer, but then नहीं हो पाया। बट uh, मुझे बहुत शौक़ था छोटे से ही एक्टिंग का, कैमरा फेस करना मुझे बहुत अच्छा लगता था। तो जब वो व्लॉग्स देखना मैं स्टार्ट किया तो मेरे दिमाग में आया था कि मैं चलो मैं भी कर, मुझे भी करना है। बट फिर क्या हुआ कि आ, मैं फिर सोच मतलब ये हो, होता है ना कि हमारा दिमाग ऐसा होता है ना कि करने के आगे पहले नेगेटिव थिंकिंग ज़्यादा आ जाती है। तो मेरा भी वही हुआ कि मैं करना तो बहुत पहले से चाह रही थी, बट then यही सोच में कि लोग देखेंगे, लोग को क्या इंटरेस्ट आएगा कि दूसरा क्या कर रहा है पूरा दिन घर पे, वो देखने का टाइम किसके पास है, you know. तो यही सब सोच सोच के सोच सोच के मैं इत, मैं, मैंने इतना साल वेस्ट कर दिया अपना। तो आ, वो उस वक्त मैंने स्टार्ट नहीं किया। उसके बाद फिर मैं फॉलो करने लगी मेरी favourite the most Sambhavnasethentertainment. So वो देख के मुझे बहुत अच्छा लगता था। ऑल दो वो एक स्टार है, नो डाउट स्टार है मतलब एक्ट्रेस है, सो ऑब्वियस है उनका फ़ैन फॉलोइंग जल्दी बढ़ना इज़ मतलब uh, क्या बोलते हैं उसको कि वो मतलब उनका फ़ैन फ़ैन फॉलोइंग जल्दी बढ़ेगा वो तो श्योर था, क्योंकि वो जानी मानी एक्ट्रेस है या फिर लोग जानते हैं उनको।
बट उनका मतलब जो व्लॉग्स होता है ना, वो बहुत जेन्युइन लगता है, जो मतलब रियल लगता है, कुछ फेक लगता नहीं है। जैसे वो लोग रहते हैं प्लस वो भी डॉग लवर है और इतनी अच्छी मतलब उनकी डॉग्स मतलब मतलब एक फैमिली टाइप हो गया उनके व्लॉग्स को रेगुलरली फॉलो करके ना। कोको, चेरी, कैंडी, ये लोग को देख देख के, देख देख के ऐसा लगता है कि जैसे मेरे ही घर के हैं। सो, बहुत अच्छा लगता था उनको देख के प्लस हस्बैंड वाइफ का जो ये लोग का रिलेशन है कॉमेडी सा तो अच्छा लगता है। तो वो सब देख के फिर मैंने सोचा कि नहीं मैं भी करूँ मैं भी फिर फिर डिम फिर वही होता है कि नेगेटिव पहले आ जाता है। फिर मैंने सोचा मेरे साथ तो कोई है नहीं आ, मैं अकेली रहती हूँ मैं अकेले दिन भर में आपको क्या ही दिखाऊँगी। डेली का वही काम वही वो फिर आप बोर हो जाओगे। फिर मैं क्योंकि मुझे पता है मेरे हस्बैंड नहीं आएँगे कैमरा में उनको उनका अपना अलग ही है तो उनको नहीं आना। तो मैं अकेले में मैं फैमिली सपोर्ट करेगी नहीं करेगी बहुत क्वेश्चन मार्क्स चल रहे थे दिमाग में। सो, ऐसे करते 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 एक दिन मैंने सोचा नहीं उसके बाद मैंने इतने देखा फिर उसके बाद ऐसे ही देखते देखते देखा कि I think last year lockdown से ऐसे कई व्लॉगर्स आ चुके हैं फ़ील्ड में। मतलब बहुत सारे व्लॉगर्स हैं जिन्होंने ज्वाइन किया जिन्होंने स्टार्ट किया अपना वीडियो बनाना व्लॉग्स बनाना और अपलोड करना और देखा उनका भी ग्रोथ बहुत काफ़ी जल्दी हो गया। तो मैंने सोचा मैं सोचती थी मैं सोचती रह गई कि कौन देखता होगा डेली के व्लॉग्स लेकिन मैं ये भूल गई कि मेरे जैसे लोग जब मैं खुद देखती हूँ तो मेरे जैसे तो और कितने लोग होंगे जो देखते हैं। सो, तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि मैं बहुत लेट हो गई हूँ। मैं बहुत अगर शायद जब शोमाली ने स्टार्ट किया था वही टाइम में अगर स्टार्ट करती तो आज मेरे भी सब्सक्राइबर्स कुछ तो होते बट मैंने बहुत लेट कर दिया। बट कोई बात नहीं होता है। सो, इसलिए फिर मैंने सोचा नहीं अब तो स्टार्ट करना है। कोई सपोर्ट करे ना करे वो बाद में देखेंगे। अगर होना होगा आगे बढ़ना होगा तो बढ़ेंगे नहीं बढ़ना होगा तो जहाँ पे हैं वहीं पे रह जाएँगे। तो जब फ़र्स्ट वीडियो डाला मैं थोड़ा सा एक you know motivation आया कि हाँ चलो सेकेंड आया थर्ड आया तो थोड़ा बहुत सब्सक्राइबर्स भी बढ़ते रहे। बट फिर एक जगह अभी जाकर स्टॉप हो गया है कि सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ रहे हैं। सो, एक डिमोटिवेशन अभी भी होता है कि सब्सक्राइबर्स नहीं बढ़ रहे हैं। तो इतना तो मुझे पता है कि कहीं ना कहीं मेरे वीडियोस में भी काफ़ी कमियाँ हैं। कमियाँ इन द सेंस कि मैं इतनी प्रो नहीं हूँ शूट में एडिटिंग में और मुझे समझ नहीं आता मैं क्या दिखाऊँ क्या नहीं दिखाऊँ। तो जो दिन भर में मैं वेला वेलेपन में करती हूँ वही सब दिखाती हूँ। सो या तो मुझे पता है मेरे वीडियोस में बहुत कमी है जो मुझे धीरे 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 ठीक करनी है। बट uh, इतना ही चाहूँगी कि आप लोग सब सपोर्ट करो। आप सपोर्ट करोगे तो हम मोटिवेट होते हैं हमें वो मोटिवेशन आता है कि हाँ हम करें।
ऐसा होता है ना कि रोज़ रात को जब वीडियो अपलोड होता है ना तो यही होता है कि काश सुबह में आँख खुले और दिखे कि वीडियोस में एटलीस्ट ज़्यादा तो मैं एक्सपेक्ट नहीं करती but at least thousand thousand views हो जाए या फिर you know subscribers पाँच सौ तक पहुँच जाए, ऐसा होता है रात को सोते के आगे। बट फिर सुबह जब उठ के फ़ोन देखती हूँ और दिख, दिखता है कि एक दो व्यू आए हैं और सब्सक्राइबर्स भी नहीं हुए हैं तो फिर से वो एक you know मन कैसा हो जाता है, ख़राब सा हो जाता है। सो बट वो करके तो नहीं बैठ सकते, अभी तो बस बस स्टार्ट है। अभी तो बहुत लंबा रास्ता जाना है, मुझे पता है, बहुत लंबी चढ़ाई चढ़नी है अभी। सो ट्राई करते रहना है सक्सीड हो, होंगे नहीं होंगे वो तो बात की बात है। बट हाँ आप लोग का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। आप जितना सपोर्ट करोगे उतना ही हमको मोटिवेशन मिलेगा आगे बढ़ने का। So please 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 support करिए सब्सक्राइब करिए लाइक करिए कमेंट करिए। अगर कमियाँ लगे वीडियोस में कमेंट करिए तब जाके वो कमियाँ मैं पूरी कर पाऊँगी। मुझे पता चले मुझे रियलाइज़ होगा कि हाँ मैंने ये चीज़ गलत की है या वो चीज़ गलत की है उसे मुझे सुधारना है। तो कमेंट भी करिए शेयर भी करिए अगर आपको पसंद आता है। आप शेयर करिए अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ तब जाके थोड़े बहुत एक्सक्यूज़ मी थोड़े बहुत सब्सक्राइबर्स बढ़ेंगे। सो, इसी तरह से आगे जाएँगे you know अब एक जुनून सा हो गया है कि नहीं अब कुछ करना है तो YouTube से ही करना है वरना जॉब कर रही थी जॉब छूट गया कोरोना के वक्त लास्ट ईयर तो उसके बाद और जॉब नहीं किया मैंने। तो मैंने सोचा अब जो करना है अब YouTube से ही करना है। अब जो इनकम आएगी YouTube से ही आएगी अब और जॉब नहीं करना है मुझे। फुल टाइम अपने YouTube में देना है मुझे। सो, बस आप लोग का सपोर्ट चाहिए। आप लोग जितना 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 सपोर्ट कर सकते हो उतना सपोर्ट करो प्लीज़ हाँ मुझे नहीं करते हो तो एटलीस्ट इसको कर दो। मैं संभावना के व्लॉग्स देखती हूँ ना मुझे मैं भी डॉग लवर हूँ। तो अभी नया मतलब कैंडी मम, कैंडी मम्मा बन गई है। उसका छोटा बेबी आ गया उसका छोटा बेबी का नामकरण हो गया है कल कल की वीडियो में। सो, उसका छोटा बेबी का नाम आया चुन चुन तो मैं आज सुबह इसको बोल रही थी कि तू ही मेरी चुन चुन है तू ही मेरी कैंडी है तू ही मेरी कोको भी है तू ही मेरी चेरी भी है। सब कुछ यही है। है ना? तू मेरा चुनचुन है चुनचुन। कैंडी? कैंडू मामा? कैंडू मामा है तू? या मेरा चेरू मामा? चेरू मामा? मेरा बच्चा। So please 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 subscribe करें लाइक करें और शेयर करें कमेंट भी करें। इसी के साथ आज का वीडियो यहीं ख़त्म करती हूँ। आज कोई व्लॉग नहीं है, आज ये एक रैंडम वीडियो है, जस्ट जो मन में आया वो बोलना था, बोल दिया। तो मिलते हैं अपने अगले व्लॉग में। Till then to like share comment and subscribe. बहुत बार बोल लिया ये डायलॉग मैंने। और हाँ टेक केयर, बाय।